दोस्तों, आधार कार्ड से रिलेटेड दो नई update आई है, उन्हीं के बारे में आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि नहीं बनेंगे नए आधार कार्ड, यानी अब किसी के नए आधार कार्ड यानी जो पाँच साल से ऊपर के हैं तो उनके आधार कार्ड एक अक्टूबर के बाद में बंद कर दिए जाएंगे। यानी जो भी व्यक्ति होगा जिनकी आयु पाँच साल से ऊपर की हो गई तो उनके आधार कार्ड एक अक्टूबर के बाद में बंद हो जाएंगे, केवल करेक्शन ही आधार कार्ड में किए जा सकेंगे। लेकिन अभी यूआईडीएआई के द्वारा एक नोटिफिकेशन और जारी किया गया है जिसमें आधार कार्ड के बारे में ही कुछ बातें बताई गई है। तो चलिए उसी के बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर यूआईडीएआई के द्वारा एक घोषणा की गई है कि जन्म के साथ आधार नंबर, बाद में बर्थ सर्टिफिकेट है। यानी दोस्तों जल्द ही देश भर में आधार लिंक्ड बर्थ सर्टिफिकेट शुरू हो जाएगी। यानी दोस्तों कि आज तक तो क्या होता था कि जैसे ही बच्चे का जन्म होता तो सबसे पहले उसका बर्थ सर्टिफिकेट बनता था, उसके बाद में आधार कार्ड बनता था। लेकिन दोस्तों अब यूआईडीएआई के द्वारा ये घोषणा कर दी गई है कि कई राज्यों में आधार लिंक्ड बर्थ सर्टिफिकेट सेवा सेवा है वो शुरू हो चुकी है। अन्य राज्यों को भी इस सेवा को शुरू करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। इस सेवा के तहत शिशु का जन्म होते ही उसका आधार कार्ड बन जाता है। यानी सबसे पहले उसका जन्म होते ही क्या होगा कि आधार कार्ड बनेगा, उसके बाद में ही उसका जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो बनेगा। यदि अस्पताल में होता है तो अस्पताल वाले सबसे पहले उसका आधार कार्ड बनाएंगे, आधार कार्ड बनाने के बाद में ही उसका जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो बनेगा। यानी आधार कार्ड के बिना बर्थ सर्टिफिकेट अब नहीं बनेगा। इसमें क्या होता है कि नवजात के चेहरे का फोटो लेकर उसका आधार कार्ड तैयार किया जाता है। यूआईडीएआई के अधिकारी ने बताया कि देश में लगभग सभी वयस्क आधार कार्ड से जुड़ चुके हैं। इस साल अगस्त में 1.5 करोड़ आधार कार्ड update किए गए हैं, जबकि सिर्फ 24.2 लाख नए आधार कार्ड बनाए गए हैं। फिलहाल केंद्र और राज्य सरकार की 1000 योजनाएं आधार कार्ड से जुड़ी हुई हैं। यानी आपको पता होगा कि आधार कार्ड से ही सारे काम होते हैं, चाहे वो केंद्र सरकार की योजनाएं हों चाहे राज्य सरकार की योजनाएं हों, सारी की सारी योजनाएं हैं वो आधार कार्ड से जुड़ चुकी हैं और उनका लाभ भी लोगों को मिल रहा है। इनमें से साढ़े छः सौ योजनाएं हैं वो राज्य सरकार की हैं, बाकी स्कीमें हैं जो केंद्र सरकार की है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अब आधार कार्ड एक बहुत ही जरूरी दस्तावेज हो गया जो सभी के लिए अनिवार्य भी है। यहाँ पर यूआईडीएआई के द्वारा एक और घोषणा भी की गई है कि हर वर्ष बायोमेट्रिक डाटा update कराना होगा, यानी कि हर 10 साल में। अभी तक तो क्या होता है कि केवल 5 साल के और दस पंद्रह साल के बच्चों का ही जो आधार कार्ड था वो update होता था, लेकिन अब हर 10 साल के बाद में आपको अपना जो आधार कार्ड है उसका बायोमेट्रिक update करवाना होगा और जो डेमोग्राफिक update है वो करवाना होगा। यहाँ पर लिखा है कि यूआईडीएआई लोगों को प्रत्येक 10 वर्ष में एक बार स्वैच्छिक रूप से आधार में बायोमेट्रिक डेटा update कराने के लिए प्रोत्साहित करेगा। अभी केवल बच्चों की उम्र 5 और 15 वर्ष होने पर आधार में बायोमेट्रिक update कराना पड़ता है। यूआईडीएआई के एक अधिकारी ने बताया कि नए अभियान के तहत बायोमेट्रिक के साथ डेमोग्राफिक और अन्य जानकारी भी update की जाएगी। आपको पता होना चाहिए कि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो अपना पुराना आधार कार्ड ही लिए हुए घूम रहे हैं। उन्होंने न तो अपना बायोमेट्रिक update करवाया, क्योंकि जब जैसे ही कोई लोग पैसे निकलवाने के लिए आते हैं या कोई और काम करवाने के लिए जाते हैं तब वहाँ पर बायोमेट्रिक किया जाता है तो उनका फिंगरप्रिंट नहीं आता है, क्योंकि उन्होंने कभी उस उसका बायोमेट्रिक update करवाया ही नहीं और न ही उनका डेमोग्राफिक update है वो करवाते हैं। क्योंकि यदि किसी का ग्राम पंचायत चेंज हो गई, वार्ड चेंज हो गया, तो भी वो अपना डेमोग्राफिक update नहीं करवाते हैं और ये विचार करते हैं कि चलता है। तो इसी प्रकार से ये काम लोग नहीं करवाते हैं। तो अब यूआईडीएआई के द्वारा एक अभियान चलाया जाएगा जिसमें बायोमेट्रिक update की जाएगी और डेमोग्राफिक update भी की जाएगी। लेकिन यहाँ एक और बता दिया कि 70 वर्ष की आयु के होने के बाद बायोमेट्रिक या डेमोग्राफिक update कराने की आवश्यकता नहीं होगी। यदि किसी की आयु एक निश्चित सीमा से ऊपर चली जाती है तो उसका बायोमेट्रिक update नहीं किया जाएगा और नहीं डेमोग्राफिक update किया जाएगा। तो दोस्तों ये एक बहुत ही बड़ी यहाँ पर update है जो यूआईडीएआई के द्वारा यहाँ पर आधार से संबंधित दी गई है। जल्द ही पूरे देश में लागू होगा आधार लिंक्ड बर्थ सर्टिफिकेट। नवजात के चेहरे का फोटो लेकर तैयार किया जाता है आधार कार्ड। इन नवजात का फोटो लिया जाएगा और फिर उसके बाद में आधार कार्ड है वो यहाँ पर जारी किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। और यदि आप ऐसे ही update पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।